देखिए जी, आज हमारे पास रिपेयरिंग के लिए ये कूलर का किट आया है। इसके अंदर क्या समस्या है, इसको अगर हाथ से हम इसके शाफ्ट को घुमाते हैं, ब्लेड्स को घुमाते हैं तो आसानी से घूमता है, और ये वायर्स अगर हम इलेक्ट्रिसिटी में लगाते हैं तो ये किट बिल्कुल जाम हो जाता है। या फिर समस्या ये होती है कि दो से तीन मिनट चलने के बाद आपका किट जाम हो जाता है। जैसे कि ये किट है, फ़िलहाल आप देख पा रहे हो, हाथ से आप इसे अच्छे से घुमा पाओगे, बिल्कुल स्मूथली घूमता है ये किट। और जैसे ही हम इसकी वायर्स इलेक्ट्रिसिटी में लगाएंगे ये बिल्कुल जाम हो जाएगा। ये बिल्कुल अभी आसानी से घूम पा रहा है, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। हाथ से आप कितना ही घुमाइए और जैसे ही इसके वायर्स आप इलेक्ट्रिसिटी में लगाएंगे ये वाइब्रेशन का आवाज़ करेगा, लेकिन जाम हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको एक बार टेस्ट करा के दिखाता हूँ। यहाँ पर हमारे दो इलेक्ट्रिसिटी के वायर हैं, जैसे कि एक तो ब्लैक और ब्लू। तो यहाँ पर देख सकते हो ये बिल्कुल हमिंग वाइब्रेशन की आवाज़ कर रहा है और जाम हो जाता है। देखिए जी, मैं आपको एक बार दोबारा से टेस्ट कराता हूँ। हम इलेक्ट्रिसिटी के वायर लगाए हमने, ओके। तो अब यहाँ पर ये किट अब आसानी से घूम रहा है विदाउट इलेक्ट्रिसिटी के, और जैसे इलेक्ट्रिसिटी लगाया तो अब ये जाम हो गया। अब हम यहाँ पर फ़िलहाल इसे कितना ही प्रेशर लगा के क्यों ना घुमाएं, ये घूमेगा नहीं। या फिर समस्या ये आ जाती है कि दो तीन मिनट तो बिल्कुल स्मूथली चलता है, उसके बाद जाम होने लगता है। ऐसी शिकायत आपके टेबल फ़ैन, एपी फ़ैन या फिर कूलर किट में आ सकती है। तो उसे आप किस तरह से सॉल्व करोगे, हम इस वीडियो में कंप्लीट जानेंगे। रिपेयरिंग के फर्स्ट प्रोसेस में हम मोटर को खोलेंगे। इसके लिए यहाँ पर दोस्तों पीछे की साइड आपको चार स्क्रूज प्रोवाइड, एक दो तीन चार, यानी कि चार स्टेट्स प्रोवाइड किए जाते हैं लंबे वाले बोल्ट्स, ये आपको खोल लेने होंगे। यहाँ पर दोस्तों खोलने के लिए आप आठ नंबर टी की का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आठ की आप रिंग की का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये चारों स्क्रूज यानी कि चारों स्टेट्स आपको बिल्कुल खोल लेने हैं और इन्हें आपको अपने मोटर से बिल्कुल बाहर निकाल लेना है। अभी फ़िलहाल के लिए आप इन्हें संभाल कर रख दीजिए। अब आपको अपनी किट को डीअसेंबल करना है। आपकी किट को तीन भागों में बांटा जाता है। ये आपका फर्स्ट वाला टप, ये बॉटम टप और ये होता है आपका स्टेटर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो फर्स्ट वाला टप होता है, जो टॉप टप होता है, उसे हम इस तरह से हैमर से थोड़ा हिट करेंगे। तो इससे क्या होगा कि ये आपके स्टेटर के अंदर जो फिक्स होता है वो बिल्कुल निकल आएगा। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, जो टॉप वाले टप को अलग कर देना है, यानी कि जो आपका टप आगे की तरफ होता है किट के अंदर, उस वाले टप को अलग करेंगे। ये आपका शाफ्ट, ये आपका रोटर। इसके बाद शाफ्ट को पकड़ के आप खींच लीजिए। इससे क्या होगा, जो आपका शाफ्ट और रोटर दोनों कॉम्बिनेशन होता है वो निकल आएगा। रोटर को निकाल लेने के बाद में दोस्तों यहाँ पर जो आप नीचे वाला टप हो, ये वाला टप है, यह आपको अलग करना है। इसे यहाँ पर दोस्तों हम अलग करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप एक रबड़ रिंग देख पा रहे हो, ये वाली। सबसे पहले तो आपको इस रिंग को हटा देना है, ये हर एक किट में अवेलेबल नहीं होती। इसके बाद यहाँ से आप स्टेटर और टप के बीच में दूरी बनाएंगे, तो इसके लिए आप स्क्रू ड्राइवर का भी इस्तेमाल ले सकते हैं। इस तरह से इसे फिक्स करके इसे आप हल्के से हिट कीजिएगा।
हथौड़ी की सहायता से। तो इससे क्या होगा, जो आपका पीछे वाला टप है यानी कि जो आपका बैक बॉटम वाला टप है ये बिल्कुल आपके किट से अलग हो जाएगा। देखिए जी इस तरह से। इसके बाद जो वायर्स हैं इनको आप थोड़ा सा इस तरह से अंदर की तरफ धकेलेंगे। इसके बाद आपको अपना जो टप है वो मोटर से अलग कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों मैंने वायर्स को कट नहीं किया है। अगर मैं वायर्स को अगर काट देता तो हमें उन्हें दोबारा ज्वाइंट करना होता, तो यहाँ पर हमने वायर्स को बिल्कुल अलग नहीं किया है। ये आपका दोस्तों ऊपर वाला बुश है, ये आपका नीचे वाला बुश है। यहाँ पर देख सकते हो कितना इसमें कचरा आया हुआ है। इसमें आप देख पा रहे हो कि ये बुश बिल्कुल काला हो चुका है। देखिए जी कितना कार्बन इससे निकल रहा है। आप मेरे उंगली पर देख सकते हो कार्बन जमा हो गया है। और अगर ये आगे वाला बुश हम इसी तरह से चेक करें तो इसमें कोई भी कार्बन नहीं है। तो दोनों बुश में आप कंपेयर करके देख सकते हो। इसके बाद ये जो आपका शाफ्ट है इसमें भी अगर आप नीचे वाली साइड देखो तो इस वाली साइड आप देख पाओगे कि बहुत सारा कचरा जमा हो रखा है और आगे की तरफ से जबकि बिल्कुल शाफ्ट बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों ही कंडीशन में जो पीछे वाली बुश है उसमें ज़्यादा कचरा आया है। अब यहाँ पर ये आपका रोटर है। अब तो रोटर में आप देख सकते हो कि आगे की तरफ से तो ये बिल्कुल ओके है और पीछे की साइड से इसके ऊपर देखिए जी इस तरह से रगड़ लगी हुई है। तो इसका मतलब आगे की तरफ से अगर ज़्यादा रगड़ लगती है तो आगे वाला बुश डाउन है और पीछे की साइड से लगती है तो इसका मतलब पीछे वाला बुश डाउन है। इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारी शाफ्ट है उसे हम साफ़ करेंगे। जैसे कि पीछे की साइड से जहाँ पर बुश चलती है आपकी, उसे अच्छे से आपको प्रॉपर साफ़ करना है, कचरा बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। इसके बाद दोस्तों जो रोटर है उसे हम साफ़ करेंगे, क्योंकि दोस्तों क्या होता है जब आपकी बुश डाउन होती है तो उसमें रोटर के ऊपर भी रगड़ आ जाती है और आगे की तरफ से भी हम इसे साफ़ करेंगे। इस तरह से तरह आपको रोटर साफ़ कर लेना है। इसके बाद जो हमारी बुश है उसे हम दोनों बुश को कपड़े की सहायता से साफ़ करेंगे और आपको अच्छे से साफ़ करना है, उनके अंदर जो कार्बन है वो कचरा है वो बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर आगे की बुश साफ़ की तो आप कपड़ा देख सकते हो बिल्कुल कोई कार्बन नहीं निकला। अब हम जो नीचे वाली बुश है पीछे वाली यानी कि उसे अगर हम साफ़ करते हैं यहाँ पर कपड़े से, तो यहाँ पर आप इस वाली बुश में देखना कि देख सकते हो कि कितना कार्बन निकल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी जो पीछे वाली बुश है ये ज़्यादा डाउन है, इसमें ज़्यादा हमें कार्बन देखने को मिल रहा है। अब इसे हम किस तरह से चेक करेंगे, तो ये हमारी शाफ्ट है ना, इसे हम पहले पीछे वाली बुश में लगाते हैं इस वाली में, क्योंकि ये ज़्यादा बुश डाउन है। तो इसमें इस तरह से लगा देने के बाद आपको इस तरह से इसमें प्ले चेक करना है। देखिए जी इस तरह से अगर ये शाफ्ट आपका इस तरह से हिल रहा है, इसका मतलब क्या है कि जो आपका बुश है वो घिस चुका है। देखिए जी ये वाला जो बुश है आपका वो घिस चुका है, इस वजह से इसमें कचरा आ गया है और इस वजह से इसमें ये प्ले बन चुका है। वरना अगर आप आगे की साइड वाली बुश में चेक करोगे तो इस तरह से इसमें प्ले नहीं दिखाता है, जैसे कि आगे वाला टप लगाया। अब देखिए जी इसे अगर हम इस तरह से हिलाते हैं तो इसमें कोई भी गैप नहीं है। देखिए जी स्टेबल करते हैं और अब ऊपर वाले टप को हम हिलाते हैं, देखिए जी तो ये बिल्कुल नहीं हिल रहा है। इसका मतलब ये बिल्कुल ओके कंडीशन में, क्योंकि इसके अंदर प्ले नहीं है। जबकि जो नीचे वाला बुश है उसमें जो शाफ्ट हम डालते हैं तो उसमें वो हिलता है, यानी कि उसमें प्ले हो चुका है।
देखिए जी, इसमें हमने इसे लगाया तो देख सकते हो कि ये टब बहुत ज़्यादा गैप दिखा रहा है, यानी कि इसमें बहुत प्ले हो चुका है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि जो बुश होती है उसकी लिमिटेड लाइफ होती है, जिसे चलते चलते वो घिस जाता है। तो इस कंडीशन में क्या है कि जो हमारा नीचे वाला बुश है, यानी कि ये वाला बुश, ये ख़राब हो चुका है और इसे हमें चेंज करना होगा। बुश तो यहाँ पर हमारा ख़राब है ही क्योंकि वो लूज़ हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर हम शाफ्ट को अगर चेक करना चाहें कि शाफ्ट सही है या फिर नहीं, तो क्या करेंगे, शाफ्ट को पहले अच्छे से साफ़ कीजिए। उसके बाद जो ये बैक साइड है या फिर फ्रंट साइड है उसे इस तरह से उंगली से उसकी सरफेस को टच कीजिए और देखिए क्या दोस्तों वो बिल्कुल खुरदरी है या फिर बिल्कुल स्मूथ है। तो यहाँ पर देख सकते हो दोनों ही साइड प्रॉपरली स्मूथ है, इसका मतलब शाफ्ट हमारी गुड कंडीशन में है। अब इसी बैक साइड को हम फ्रंट साइड वाले बुश में चेक करते हैं इस तरह से लगा के। तो यहाँ पर अब इसे हिलाकर देखते हैं तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कि यहाँ पर ये बिल्कुल टब बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। इसका मतलब कि बुश हमारी ओके है अगली वाली और शाफ्ट भी सही है। हमारी ख़राब है तो पिछली वाली बुश। हो सकता है दोस्तों आपकी पिछली वाली बुश ख़राब ना होकर फ्रंट वाली बुश ख़राब हो और आपकी शाफ्ट भी ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पर ये मेरे पास एक शाफ्ट बुश का सेट है, इसमें से मैं एक बुश ले लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों ये टोटल जो सेट है ये लोकल सेट है, तो ये मैंने पैंतीस रुपये का मार्केट से परचेज़ किया और बुश आपको तकरीबन पंद्रह रुपये का मिल जाएगा। और अगर किसी मैकेनिक से आप रिपेयर कराने लगे तो वो आपको पूरा सेट ही चेंज करेगा, यानी कि एक बुश चेंज नहीं करेगा। तो ये आप सस्ते से सस्ते में घर पर रिपेयर कर सकते हो। तो ये बुश हम लेंगे नया वाला और इसे पीछे वाले साइड वाले जो कि हमारा बुश ख़राब है जहाँ पर वहाँ पर लगा के देखते हैं। तो इसे प्ले चेक करते हैं तो ये बिल्कुल ओके है और टाइट है। तो इसका मतलब अब हमें सिर्फ बुश चेंज करना है केवल। तो हम ये नीचे वाला बुश चेंज करेंगे अब। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो ये वायर्स हैं तो ये हम लगे ही रहने देते हैं, वरना हमें ये दोबारा लगाने होंगे। तो ये नीचे वाला बुश चेंज करने के लिए हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी। यहाँ पर आपको इस तरह का एक लोहे का पाइप चाहिए होगा, यहाँ पर आपको एक हैमर चाहिए होगा, एक पंच चाहिए होगा। पंच की जगह यहाँ पर दोस्तों आप कील का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब जैसा कि दोस्तों मुझे यहाँ पर ये वाली रिपट निकालनी है, इसके लिए हम इस तरह से इस पाइप पर इसको रखेंगे और ऊपर से दोस्तों अब जो रिपट हमको निकालनी है इसके ऊपर इस तरह से पंच को लगाएंगे, या फिर अगर हमारे पास पंच नहीं है तो कील को लगाएंगे और इस तरह से उसे हैमर से हिट करेंगे, जिससे क्या होगा जो आपकी रिपट है वो नीचे की तरफ निकल जाएगी, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हो। तो यहाँ पर दोस्तों एक टब के अंदर टोटल छः रिपट हो लगी होती हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम नीचे वाले टब की जो छः रिपट लगी हुई होती हैं उन सभी को निकाल लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगर आप किसी मैकेनिक से रिपेयर कराते हैं तो वो तकरीबन आपसे तीन सौ रुपये चार्ज करेगा, और जबकि इसे आप घर पे आसानी से रिपेयर कर पाओगे। इस तरह से आपको अगर आपका फ्रंट साइड का टप है तो उसकी बुश ख़राब है तो उसके रिपट को निकाल लीजिए। तो यहाँ पर हमारा बैक वाला बुश ख़राब था तो उसकी रिपट हमने निकाल ली है। यहाँ पर ये बुश निकल आ गई हमारे सामने।
तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये बिल्कुल बुश घिस चुकी है। अब यहाँ पर दोस्तों हम नया वाला बुश इंस्टॉल करेंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, जैसे कि ये जो कैप है सबसे पहले इसे साफ़ कर लीजिए। उसके बाद जो नीचे वाला आपका टप है या फिर ऊपर वाले टप में अगर बुश ख़राब है तो उसे साफ़ कर लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी आपका बुश अक्सर कर ख़राब होता है ना तो उसमें कचरा बहुत जम जाता है। इसके बाद नया वाला बुश इस तरह से इंस्टॉल कीजिए आप। इस तरह से नया बुश लगा देने के बाद में दोस्तों इसके बाद आपको लगाना होता है क्वाटन। देखिए जी, इस तरह के ये क्वाटन के नमदे होते हैं, ये आपको अब इस बुश के ऊपर लगाना होता है इस तरह से। अब यहाँ पर जब आप क्वाटन लगा दें तो एक चीज़ हमेशा ख्याल रखें कि जो क्वाटन है वो आपका टाइट रहना चाहिए और बुश उसमें टाइट आना चाहिए, तभी आपका क्वाटन सही है। अगर ये क्वाटन अगर आपका लूज़ है बुश में तो आप क्वाटन चेंज कीजिए। इसके बाद आपने क्वाटन लगा दिया, अब आप क्वाटन के अंदर ऑयल डालेंगे। आप नया क्वाटन लगाएं या फिर पुराना क्वाटन लगाएं, उसके में ऑयल ज़रूर से डालें। इसके बाद यहाँ पर दो क्वाटन इसमें निकले थे, मैं तो पुराना ही इस्तेमाल कर रहा हूँ और दोनों में हम ऑयल डाल देते हैं ताकि जब आपका बुश चले गर्म हो तो वो इसमें से ऑयल ले सके। इसके बाद आपको बुश के ऊपर स्प्रिंग लगा देना है और ये जो कैप आप देख पा रहे हो इस कैप को अब आपको इसके ऊपर लगा देना है। ये जो आप पाइप देख पा रहे हो ये आपको इस साइड वाले होल की तरफ रखना है। इस तरह से दोस्तों आपको अपने कैप को फिक्स कर देना है या फिर उस तरह से आप ध्यान रखिए जिस तरह से आपने हटाया था। इसके बाद आपको इस तरह से छः एल्यूमिनियम के रिपट लेने हैं। यहाँ पर दोस्तों ये आसानी से मार्केट में आपको मिल जाते हैं। जैसे कि इसमें से हमने एक रिपट लिया, उसे हमने होल में फिक्स किया। जैसे कि हमने इस वाले होल में लगा दिया, आप देख पा रहे हो इस वाले में लगाया। और अब आप जैसे ही कैप को प्रेशर करके दबाओगे तो रिपट आपका ऊपर की तरफ निकल आएगा। निकल जाने के बाद में इसे इस तरह से कोई सॉलिड लोहे की चीज़ पर रखिए और अब आपको जो आपकी रिपट है उसको इस साइड से इस तरह से हैमर से दबा देना है, जिससे क्या होगा जो आपका रिपट है वो लॉक हो जाएगा। इसके बाद जस्ट इसके सामने वाली साइड हम रिपट लगाते हैं, इस वाली साइड जो आपने रिपट लगाई थी पहले उसके जस्ट सामने वाली साइड, और लगा देने के बाद उसे भी हम हैमर से ठोक कर फिक्स कर देते हैं, दबाकर फिक्स कर देते हैं। इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पर इस तरह से या तो पाइप ले लीजिए या फिर साफ्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि अच्छे से आप रिपट को टाइट लगा सकें। यहाँ पर दोस्तों याद रखिए आपको रिपट को लूज़ नहीं रखना है, फिक्स फुल टाइट कर देना है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हो ये वाला और ये वाला दो रिपट लगा दिए, एक दो तीन चार, चार होल खाली हैं। तो यहाँ पर आपको खुद से ये एल्यूमिनियम रिप्ट लगाकर कंप्लीट कर लेने हैं। तो ये दोस्तों बहुत आसान प्रोसेस है। तो मैंने यहाँ पर सभी के सभी छः रिप्ट लगाकर कंप्लीट कर लिए हैं। तो इसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब हमें मोटर को फिट करना है। तो फिट करने का बहुत आसान तरीका है, जिस तरह से आपने डीअसेंबल किया था उसी तरह से असेंबल कर लीजिए। इस तरह से पीछे वाला टप लगाइए, इसे आप हल्के से हैमर का इस्तेमाल करके भी फिक्स कर सकते हैं। इसके बाद अब आपको रोटर लगाना है अपना। पीछे वाली साइड हम यहाँ पर ऑयल डाल देते हैं।
आगे वाली साइड भी डाल देते हैं और अब इसे हम बुश के अंदर फिक्स करेंगे। तो यहाँ पर यह हल्का सा टाइट रहता है तो इसे हम इस तरह से घुमाते हुए या फिर हल्का सा इस पर प्रेशर बनाते हुए इसे इसके अंदर फिक्स कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपने नया बुश लगाया तो ये हल्का टाइट भी हो सकता है। इसके बाद जो आपका रोटर और स्टेटर है वो बिल्कुल बराबर रहने चाहिए। यहाँ पर जैसा कि दोस्तों ये ऐसा नहीं होना चाहिए ये रोटर आपका ऊपर हो या फिर स्टेटर नीचे हो या फिर स्टेटर ऊपर हो रोटर नीचे हो। अगर ये आपको फिक्स करना है तो इस तरह के वाशर आपको आसानी से मिल जाते हैं। अगर आपका रोटर ऊपर है तो वाशर आपको नीचे की तरफ से निकाल देने हैं, अगर नीचे है तो नीचे की तरफ वाशर लगा देने हैं। इसके बाद दोस्तों जो इसका ऊपर वाला टप है वो लेते हैं हम। यहाँ पर दोस्तों जो बुश है उसके साइड में क्वाटन होते हैं तो हम साइड की तरफ ऑयल डाल देते हैं ताकि जो क्वाटन है वो भीग जाए और इस बुश का जो कि हमारी फ़िलहाल सही है इसका भी लाइफ लॉन्ग हो सके। इसके बाद इस वाले टब को हम फिक्स कर देते हैं। फिक्स कर देने के बाद दोस्तों आप ऊपर और नीचे वाले टब, दोनों टब के अंदर जो ये ऑयल के लिए पाइप होते हैं इन दोनों को आपको एक साइड में रखना है। तो ये दोनों एक साइड में इस तरह से फिक्स कर लीजिए। इसके बाद हैमर की सहायता से इसे फिट कर दीजिए। इस तरह से इसे फिक्स कर लीजिए इसके टब को। और फिक्स कर लेने के बाद में जैसे कि आप इसे एक बारी घुमा कर देख लीजिए कि ये बराबर से घूम रहा है या फिर नहीं। तो हल्का सा शुरुआत में दोस्तों ये टाइट हो सकता है, तो ये ऐसा कोई ख़ास तो टाइट है नहीं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर जैसे कि चार स्टेट यानी कि चार बड़े वाले बोल्ट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं जो हमने खोले थे, वो अब आपको वापस से लगाकर इसमें कंप्लीट कर लेने हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने दो बोल्ट्स लगाकर यहाँ पर कंप्लीट कर लिए। इसी तरह से आपको चारों बोल्ट्स लगाकर उन्हें टाइट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, चारों स्टेट्स बोल्ट लगाकर टाइट कर लिए हैं। बुश हमारी चेंज हो चुकी है नीचे वाली। अब फाइनली बारी आती है दोस्तों इसकी टेस्टिंग की। कंडीशन क्या थी कि जैसे ही वायर लगाते थे ये जाम हो जा रहा था और जबकि हाथ से घुमाने पर स्मूथ घूम रहा था। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम वायर्स को अगर इलेक्ट्रिसिटी में लगाते हैं तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कि हमारा किट परफेक्ट चल रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों इसमें मैं एक टेप लगा देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी रहे और आप देख पाएँ कि किट हमारा बराबर से चल रहा है। तो ये हमने वायर्स लगाए तो देखिए हमारा किट बराबर से रन कर रहा है। अब कोई भी जाम होने वाली परेशानी आपको नहीं आएगी। तो दोस्तों अगर ये समस्या आपके किट के अंदर आती है तो आप इस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एक बार हम इसे सीरीज लैंप के ज़रिए टेस्ट कर लेते हैं। देखिए जी, तो ये हमारा किट कंप्लीट रेडी हो चुका है। आई होप you guys इस वीडियो में आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा बांटने के लिए अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिले आपको सबसे पहले। धन्यवाद।